सो, भाइयों 28% GST आने वाला है एक अक्टूबर से। कोई भी Gaming app हो, कोई भी फैंटेसी ऐप हो, कोई भी ओपिनियन ट्रेडिंग ऐप हो, सभी ऐप के अंदर ये 28% GST लगेगा। जितने भी ऑनलाइन Gaming app है जिससे आप अर्निंग करते हो, चाहे वो dream11 app हो, probo app हो या कोई भी ऐप हो, सभी के अंदर 28% GST लगने वाला है। आपसे गवर्नमेंट 30% का टैक्स लेती है जब भी आप अपने पैसे को विड्रॉ करते हो अपने बैंक अकाउंट में। उसके अलावा आपको 28% का GST भी देना पड़ेगा। अब ये 28% GST है क्या, मैं आपको बता देता हूँ। मान के चलो आप कोई भी ऐप हो, आप dream11 app के अंदर हज़ार रुपीज़ ऐड करते हो, जैसे ही पैसे आप ऐड करोगे आपसे तुरंत 28% GST काट लेंगे। यानी कि हज़ार रुपीज़ का 28% हुआ दो सौ अस्सी रुपये आपसे तुरंत काट लेंगे, आपके वॉलेट में आएगा सात सौ बीस रुपये। यानी कि जितनी बार भी आप पैसे को ऐड करोगे उतनी बार आपको 28% GST देना पड़ेगा। हज़ार रुपीज़ ऐड करोगे दो सौ अस्सी रुपये कट जाएंगे आपके, दस हज़ार रुपये ऐड करोगे दो हज़ार आठ सौ कट जाएंगे। अगर आप दस रुपीज़ भी करोगे तब भी आपसे टू पॉइंट एट रुपीज़ ले लिया जाएगा। सो, अब इसका सॉल्यूशन क्या है मैं आपको बताता हूँ, कैसे आपको अपने टैक्स से बचना है, कैसे आप GST से बचोगे। सो, भाइयों इसका सॉल्यूशन यही है, अगर आप एक तारीख के बाद पैसे ऐड करोगे तब आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप एक तारीख से पहले ही पैसे ऐड कर लेते हो तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना। जितनी बार पैसे को ऐड करोगे उतनी बार आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि एक ही बार पैसे को ऐड कर लो जितना आपको करना है। यहाँ पर आप मेरे probo के वॉलेट में देख सकते हो, यहाँ पर मेरे पास पाँच हज़ार रुपीज़ है एंड सारे के सारे विनिंग्स में मैं चाहूँ तो इसे अभी के अभी विड्रॉ कर सकता हूँ, लेकिन मैं इसको विड्रॉ नहीं करूँगा क्योंकि मेरे को ऐप को यूज़ करना है एंड मेरे को प्रॉफिट करना है एंड मेरे को अर्निंग करनी है। देखो लॉस भी होता है प्रॉफिट भी होता है, लेकिन कहीं ना कहीं अर्निंग हो रही है तो मेरे को यूज़ करना है। यहाँ पर आपको लग रहा होगा GST आने से सभी यूज़र जो है गेम को खेलना बंद कर देंगे एंड सभी Gaming app बंद हो जाएंगे, क्योंकि कौन देगा इतना टैक्स। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, जिसको अर्निंग करनी है वो तब भी ऐप को यूज़ करेगा। यहाँ पर आपका लॉस तब होगा जब आप बार बार टैक्स को भरोगे, यानी कि पैसे को विड्रॉ करोगे तब भी आपको टैक्स देना पड़ेगा, पैसे को ऐड करोगे तब भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक सीधी सी बात है, अगर आप पैसे को एक बार में ही ऐड कर लेते हो एंड उसे सेफली यूज़ करते हो तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको अपनी स्ट्रेटेजी बताता हूँ कि मैं कैसे यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पर मेरे पास पाँच हज़ार रुपीज़ है, तो यहाँ पर मान लो अगर मैंने पाँच के छः हज़ार बना दिए, यानी कि मैंने एक हज़ार रुपीज़ का प्रॉफिट कर लिया, तो सिर्फ एक हज़ार रुपीज़ को ही मैं विड्रॉ करूँगा, बाकी पाँच हज़ार रुपीज़ को मैं यहीं के यहीं रखूँगा, क्योंकि मेरे को अपना मेन इन्वेस्टमेंट बचा के रखना है। अगर मैं सारा पैसा निकाल लूँगा एंड बाद में दोबारा ऐड करूँगा फिर से मेरे को टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं पाँच हज़ार रुपीज़ को बड़ी सेफली यूज़ करने वाला हूँ एंड किसी ना किसी इवेंट में लॉस भी होगा, ऐसा तो है नहीं कि लॉस होगा ही नहीं, बार बार प्रॉफिट ही होगा, लॉस भी होगा, लेकिन आपको अपने वॉलेट का जो बैलेंस है उसे बड़े ध्यान से यूज़ करना है। अगर आप बार बार लॉस करोगे, अगर अपना बैलेंस खत्म ही कर दोगे तो क्या करोगे आप, दोबारा आपको बैलेंस ऐड करना पड़ेगा एंड दोबारा आपको टैक्स देना पड़ेगा, तो उससे आपका कोई फायदा नहीं होने वाला। इसलिए जो बैलेंस है उसका पाँच परसेंट या दस परसेंट ही एक इवेंट पर लगाओ, उससे आप मत लगाओ, जिससे आप प्रॉफिट में ही रहोगे। सो, यहाँ पर मैं आपको SportsBazi app के बारे में बताना चाहूँगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया ऐप है। टैक्स तो सभी ऐप के अंदर लगने वाला है, लेकिन इस ऐप के अंदर आपको कम कमीशन देना पड़ेगा अपने प्रॉफिट का।
probo app आपसे 20% कमीशन लेता है आपके प्रॉफिट का, लेकिन इस ऐप के अंदर आपको 10% ही देना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा सही है। एंड यहाँ पर एक मेरी फेवरेट कैटेगरी है स्टैट्स प्रो, जो कि एक प्रिडिक्शन वाली कैटेगरी है जिसमें आपको हाँ या ना में जवाब देना है एंड उसके आपको पैसे मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको पता ही है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच होने वाला है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। एंड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा हुआ है क्या इंडिया थर्ड ओडीआई में ऑस्ट्रेलिया से जीत जाएगी? तो यहाँ पर मेरे को लगता है इंडिया के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। अगर आपको लगता है इंडिया जीतेगी तो आपको ट्रू पर पैसे लगाने हैं, अगर आपको लगता है ऑस्ट्रेलिया जीतेगी तो आपको फॉल्स पर पैसे लगाने हैं। बस यहाँ पर आपको ट्रू और फॉल्स में प्रिडिक्शन करना है एंड यहाँ पर आपके पैसे बनने वाले हैं। यहाँ पर आपको मैच से रिलेटेड और भी बहुत बढ़िया बढ़िया इवेंट मिल जाएंगे। अगर आप probo से इसे कंपेयर करोगे तो probo से ज़्यादा इवेंट आपको यहाँ मिलेंगे। यहाँ पर मैच स्टार्ट होते ही हर दो मिनट के अंदर एक नया इवेंट बनना स्टार्ट हो जाता है, जिसमें आप लाइव मैच देखकर लाइव ट्रेड कर सकते हो। तो बहुत बढ़िया कैटेगरी है। एंड इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने नई कैटेगरी ऐड करी है जिसमें पैसा कमाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। यहाँ पर कैटेगरी का नाम है स्टॉक्स, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। एंड यहाँ पर मैच होने वाला है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का। एंड यहाँ पर आपको बहुत सारे प्लेयर मिल जाएंगे दोनों टीम के। आपको कोई ऐसा प्लेयर चूज करना है जिसमें आपको लगता हो ये आज के मैच में या तो बहुत बढ़िया खेलेगा या तो बहुत बेकार परफॉर्मेंस देने वाला है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए रोहित शर्मा है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। एंड यहाँ पर आप उसके पास्ट के रिकॉर्ड चेक कर सकते हो कि पिछले मैचेस में इसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है। तो जैसा कि लास्ट के थ्री मैच में देख पा रहा हूँ, बहुत बढ़िया इसने परफॉर्मेंस दिया है एंड बहुत बढ़िया इसने खेला है। तो इस पर मैं गो लॉन्ग पर पैसा लगाने वाला हूँ। अगर आपको लगता है कोई प्लेयर बढ़िया खेलेगा तो आपको गो लॉन्ग पर पैसे लगाने हैं। अगर आपको लगता है बहुत बेकार खेलेगा तो आपको गो शॉर्ट पर पैसे लगाने हैं। जितने पॉइंट प्लेयर बनाएगा उतने पैसे आपके बनेंगे। यहाँ पर एक फैंटेसी पॉइंट की वैल्यू एक रुपीज़ है। तो यहाँ पर ये बहुत बढ़िया कैटेगरी है, सारा काम करेगा प्लेयर, पैसे बनेंगे आपके। एंड यहाँ पर तीसरी कैटेगरी यहाँ पर है फैंटेसी की कैटेगरी, जिसमें इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैच में तीन लाख रुपए की मेगा लीग रखी हुई है, जिसमें आपको थर्टी नाइन रुपीज़ की एंट्री फीस देने पर आपकी कंफर्म तीन लाख रुपए की अर्निंग होने वाली है। एंड अगर आपका बजट कम है तो यहाँ पर एक रुपीज़ की भी एंट्री फीस है। यहाँ पर एक रुपीज़ देने पर पच्चीस हज़ार रुपये का यहाँ पर प्राइस रखा हुआ है। तो भाइयों बहुत बढ़िया यहाँ पर मुझे ये ऐप लगा। इसमें सारी स्पोर्ट्स की कैटेगरी एक ही ऐप के अंदर है, इसलिए इसका नाम भी स्पोर्ट्सबाजी है। एंड जैसा कि आपको पता ही है कि हर ऐप के अंदर gst आने पर आपको टैक्स देना पड़ेगा पैसे को ऐड करने पर, लेकिन इस ऐप के अंदर एक ऑफर है, अगर आप पैसे को ऐड करते हो तो आपको पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, यानी कि पैसा आपको कम नहीं उल्टा ज़्यादा ही मिलेगा। एंड ये जो पंद्रह परसेंट आपको मिलेगा ये रियल मनी होने वाली है, कोई बोनस नहीं है। इसको आप हंड्रेड परसेंट कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको सामने कूपन कोड दिखाई दे रहा होगा स्पोर्ट्स पंद्रह। जब भी आप डिपॉजिट करने जाओगे आपको इस कूपन कोड को डाल देना है, जिससे आपको पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा रियल कैश मिल जाएगा। तो ऐप बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ज़रूर से इस ऐप को यूज़ करो। इस ऐप की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो।